Hello everyone, welcome back to sscmathon। RRB NTPC 2019 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रहा है। ये 28 दिसंबर शिफ्ट 1 का पेपर है। The value of 5 sin 14 degree sec 76 degree plus 3 cot 15 degree minus cot 75 degree plus 2 tan 45 degree is, इसका वैल्यू निकालने के लिए बोला गया। हालांकि ये क्वेश्चन इनके आंसर के हिसाब से गलत था, यहाँ पे माइनस नहीं होना चाहिए था, गुना होना चाहिए था इन लोगों का। पहले इनके हिसाब से अगर ये गुना होता तब इनका आंसर क्या दिया हुआ था सर, 10 दिया हुआ था। मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ये क्वेश्चंस आप रिपोर्ट कर सकते हो, ये गलत दिया हुआ है, ठीक है। हम दूसरे तरीके से नॉर्मली क्वेश्चन का आंसर क्या होगा ये भी निकालेंगे, माइनस पकड़ के और गुना पकड़ के क्या होगा निकाल लेते हैं। तो एक चीज़ सेक 76 डिग्री को क्या हम लोग लिख सकते हैं, 5 sin 14 degree upon sec 76 degree को हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं सर, इसको लिख सकते हैं कॉस 76 डिग्री नीचे। तो यहाँ से क्या हो गया सर, कॉस 76 साइन 14 का वैल्यू सेम आता है, तो 5 आ गया यहाँ से। tan 45 degree का वैल्यू कितना होता है सर, 1 होता है, प्लस 2 आ गया 7। अच्छा और इधर गुना था तो क्या हो गया 3 cot 15 degree. मैं बता रहा हूँ गुना नहीं है यहाँ पे, लेकिन आप रिपोर्ट करो ये क्वेश्चन गलत है। इंटू cot 75 degree के वैल्यू क्या लिख सकते हैं सर, tan 15 degree, ठीक है। तो कट गया तो 3 हो गया, तो प्लस 3, तो 5 3 8 2 10, option number 4 is the correct answer इनके हिसाब से। अगर ये क्वेश्चंस माइनस में ही करना पड़ा तो एक चीज़ याद रखो, हमें ये दोनों इन दोनों का वैल्यू कितना मिल गया, 5 प्लस 2 7 हो गया, ठीक है। प्लस √3 इंटू cot 15 degree को लिख सकते हो 1 अपॉन tan 15 degree, हाँ सर लिख सकते हैं। माइनस cot 75 को लिख सकते हैं सर 1 अपॉन tan 75 degree, हाँ सर लिख सकते हैं। अब बताओ सर tan 15 degree के वैल्यू क्या होता है सर, tan 15 degree के वैल्यू लिख सकते हैं क्या, क्या लिख सकते हैं सर, tan 75 15 degree के वैल्यू होता है सर 1 अपॉन √3 माइनस 1 और ऊपर 1 माइनस √3 1 प्लस √3 सॉरी, या फिर बोल सकते हो √3 माइनस 1 इंटू √3 अपॉन √3 प्लस 1। क्या हमने सही लिखा? हाँ सर सही लिखे। यानी कि यहाँ से आप इवैल्यूएट, यानी कि यहाँ से आप या फिर बोल सकते हो ये √3 प्लस 1 होगा, यानी कि ये पहले वाला समझते हैं उसके बाद दूसरा समझते हैं। ये 15 डिग्री का वैल्यू होता है, कहाँ से निकलेगा sir, tan 45 degree minus 30 degree, ठीक है। हालांकि ये करना पॉसिबल नहीं है उस टाइम पे। tan a minus b के फॉर्मूला क्या होता है sir, tan a minus tan b by 1 upon 1 plus tan a tan b, tan 45 degree into tan 30 degree. मैंने ये आपको इवैल्यूएशन सिखाया था। हालांकि ये क्वेश्चन अगर इस टाइप से ही सही दिया हुआ रहता है आंसर, तब हमें इस तरीके से करना पड़ता। पहला तरीका दिखा दिया कि ये गुना हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाता है, तो यहाँ से आ जाता है sir 1 minus 1 upon √3 by 1 plus 1 1 अपॉन √3। देखो tan 45 degree का वैल्यू बिठाओ और 30 डिग्री का वैल्यू, तो यहाँ से आ जाता है √3 माइनस 1 या अपॉन √3 प्लस 1। तो इसको इवेलुएट करते हो तो कितना आता है सर, √3 माइनस 1 का होल स्क्वायर, नीचे हो जाएगा 3 माइनस 1, ठीक है। तो 3 माइनस 1 मतलब 2, ऊपर कितना हो जाता है 3 प्लस 1 माइनस 2 √3 अपॉन 2। तो यहाँ से काटेंगे तो कितना हो जाएगा सर, 2 से काटेंगे तो 2 माइनस √3। तो पहले क्वेश्चन में क्या हो जाएगा सर, यहाँ से देख लेते हैं, √3 इंटू 2 माइनस √3, ये आपको इवेल्युएशन दिखा दिया, माइनस सर tan 45 degree के इवेल्युएशन 75 डिग्री के क्या हो जाएगा सर, 45 प्लस 30, 4 3 7, ठीक है। तो tan 45 degree plus 30 degree, इनका इवेल्युएशन करो तो tan A मतलब tan 45 degree plus tan B मतलब tan 30 degree upon 1 minus tan A tan B, तो 1 minus tan 45 plus tan 30, tan 30 degree. तो यहाँ से क्या हो जाएगा सर, सर यहाँ से हो जाएगा आपका, ये आता है 1 प्लस 1 अपॉन √3 बाई 1 माइनस 1 अपॉन √3। तो सर √3 प्लस 1 अपॉन बाई √3 माइनस 1, तो √3 प्लस 1 अपॉन √3 माइनस 1 ये आता है। तो इसको इवेल्युएशन करोगे तो कितना आ जाएगा सर, 2 प्लस √3। तो नीचे आता है 1 अपॉन 2 प्लस √3, ये 2 माइनस √3 नीचे आया था सर, 1 अपॉन 2 माइनस √3 आया था, ठीक है। तो ऊपर भेजेंगे तो कितना आ जाएगा सर, ये आता है 2 प्लस √3, सर ऊपर भेजेंगे तो इसको पलटना पड़ेगा, पलटना मतलब सर इसको पलट देते हैं तो क्या हो जाएगा सर, √3 इंटू ऊपर नीचे √2 प्लस √3 से गुना करो तो √3 इंटू 2 प्लस √3 आएगा, और इधर का कितना आ जाएगा sir, minus of 2 minus √3 आएगा, माइनस ऑफ 2 माइनस √3, तो सर 2 √3 ये हो गया 2 √3 प्लस 3 माइनस 2 इधर का प्लस √3, तो यहाँ से कितना होता है सर 3 √3 प्लस 1, तो यहाँ से 5 2 7 आया था, तो सर 8 प्लस 3 √3 इन लोगों के लिए ओरिजिनली आंसर आना चाहिए था। इतना डिटेल्स में समझना भी ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने आपको समझा दिया कि 15 डिग्री का वैल्यू क्या होता है सर, कॉट 15 डिग्री का वैल्यू क्या होता है, 2 प्लस √3 होता है, यहाँ से निकाल सकते हो या फिर tan 15 degree का वैल्यू से भी निकाल सकते हो, ठीक है। खाली पलटना भूलना मत। इधर का जो playlist दिख रहा है ये क्वेश्चंस आपको एनटीपीसी वाले 2019 का सारे के सारे क्वेश्चन मिल जाएगा, जाओ जाके चेक कर लिया करो और इस क्वेश्चन का जरूर रिपोर्ट करना, ठीक है। जिनका भी सेट 28 दिसंबर में आया था उसको रिपोर्ट करना, अपने दोस्त मिला या फिर कोई भी मिला तो उनको ये पहुंचा दो, किसका सेट था ये याद नहीं है तो उनको ये पहुंचा दो और बताना कि आप रिपोर्ट जरूर करना। 40 रुपये लगे या फिर 50 रुपये लगे कर देना, ग्रुप में करना, खुद से बार बार 50 रुपये खर्चा मत करना। Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.